कोई हैलो दोस्तों इस वीडियो में हम दखेंगे कि Пाईथन में जो रेवलर Expression मौड्यूल उसमें एक एक फंक्षन है है तो मैज़ाउ संगी किया से करते हैं काफी यूस¦ के देखेंगे कारेंगे एक इंपर्ट करेंगे रेगलर expression module और एक example sentence लेते हैं जैसे तुदे ले लिए अब हम क्या करेंगे एक pattern बढ़ाएंगे re.match सबसे पहला match का syntax का सबसे पहले होता है pattern की रहता है string और flags होता है होता है लिखने के जरूत पिन अगर नहीं चाहिए तो re.match हम पैटन के लेंगे माल नहीं जी लिखते हैं कि टुड़े के लिखेंगे डॉट स्टार string जो है वहा है s और इसको match करेंगे तो इसको match करेंगे तो वह return करेंगे तो true को evaluate करता है तो लिखेंगे print found match और else print no match ओके इस प्रोग्रम को compile करेंगे तो यह true आना चाहिए found match आना चाहिए क्योंकि today string में starting में आता है तो देखेंगे इसको करना प्रोग्रम को सक्सेस हो गया देखेंगे आप क्या करेंगे तो अब क्या करेंगे तो match चोंग्शन होता है शुरू में match करता है तो अगर हम यह माल लिजे लिख देता है है इस इस यह match नहीं करेंगा इस को आ जागा पाल्स क्यूंकि starting में हो दो है is नहीं है sentence में इसको compile करें देखेंगे capital T है तेकिन हमें आपे small t से match कर रहे हैं तो यह भी false आना चाहिए देखिए कि आइटी वनेट पर क्लिक कर दिया रहा प्रोड़ा में देखिए नो मैच आप तो जैसा कि रेग्लार एक्स्परिशन में सर्च फॉंक्शन होता है वैसा इसमें भी ले सकते हैं आरी डॉट आई ले लिए आरी डॉट आई मतलब इसका मतलब केस इंसेंसिटिव आई डॉट आई मेंस जेस इंसेंसिटिव तो अगर कापिटल टी या स्माल टी तो कोई फार्क ने पड़ता वो मैच कर जाएगा तो देखते हैं आटी वन प्रकिट कर दिया कि रहने हो रहा है देखिए पाउंड मैच आगे यह जो केस इंसेंसिटिव हो मतलब हम एकदम केस को कैसा भी कर दें देखिए वाल वह को भी कैपिटल कर देखिए फिर भी यह मैच कर जाएगा क्योंकि केस से कोई मतलब नहीं इसका फिर जा रन करके देखते हैं इसके बारे में आगे और चर्चा करेंगे इस वीडियो में इतना ही अगर आपको कोई क्वेश्चन है तो आप कॉमेंट में लिखें देखिए क्लोब आपको का देखिए